इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ग्लूटाथियोन क्या है, ये कैसे स्किन लाइटनिंग करता है, किस फॉर्म में मिलता है और कितने टाइम में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, कितने इंजेक्शन्स लगवाने हैं, कितनी टैबलेट्स लेनी है, क्या प्राइस होता है इंजेक्शन का, टैबलेट्स का, क्या क्या इसे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और भी बहुत कुछ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये ग्लूटाथियोन इंजेक्शन्स के रूप में, टैबलेट के रूप में, क्रीम्स के रूप में, साबुन के रूप में और सबलिंगुअल जीभ के नीचे जो स्प्रे करते हैं उस रूप में भी मिलता है। लेकिन जो मोस्ट इफ़ेक्टिव फॉर्म है वो इसका इंजेक्शन है, तो हम इसमें इंजेक्शन और टैबलेट्स के बारे में बात करेंगे। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ग्लूटाथियोन क्या होता है? ग्लूटाथियोन एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है जो हमारी बॉडी में नेचुरली लिवर में पाया जाता है। अब ये एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है? हमारी बॉडी में बहुत सारे फ्री रेडिकल्स मतलब बेकार के तत्व पाए जाते हैं जो बॉडी को डैमेज करते हैं, एजिंग करते हैं, जो हमारी बॉडी की सेल्स होती हैं उनकी डेथ करा देते हैं, सेल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो इन फ्री रेडिकल से ये एंटीऑक्सीडेंट फाइट करते हैं और फ्री रेडिकल डैमेज से हमारी बॉडी को बचाते हैं। तो ग्लूटाथियोन इसी तरह का एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। ये हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, हमारी बॉडी में जो इन्फ्लामेशन होता है उसको कम करता है, हमारे एनर्जी लेवल्स को इंक्रीज़ करता है और भी बहुत अच्छे अच्छे काम हमारी बॉडी में ग्लूटाथियोन करता है और स्किन लाइटनिंग भी करता है। ये जो एक एक्सीडेंटल डिस्कवरी में पाया गया। होता क्या था कि जो कैंसर के पेशेंट्स होते थे वो कीमोथेरेपी के बाद उनमें साइड इफ़ेक्ट्स होते थे, तो उन साइड इफ़ेक्ट्स से बचने के लिए ये ग्लूटाथियोन एंटीऑक्सीडेंट के इंजेक्शन लगाए जाते थे। तो जब वो पेशेंट्स इंजेक्शन लगवा रहे थे तो देखा गया कि उनकी स्किन का जो कॉम्प्लेक्शन है वो भी लाइट दिखने लगा। तो फिर उसी को ऑब्जर्व करते हुए मार्केट में ग्लूटाथियोन को एक स्किन लाइटनिंग प्रोडक्ट के रूप में प्रमोट किया जाने लगा और अभी ये काफ़ी पॉपुलर हो चुका है स्किन को लाइट करने के लिए और बॉडी को गोरा करने के लिए। अब ये ग्लूटाथियोन कैसे काम करता है स्किन लाइटनिंग में? ये ग्लूटाथियोन तीन तरीके से स्किन लाइटनिंग करता है। नंबर वन, अपनी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ की वजह से फ्री रेडिकल से फाइट करके। नंबर टू, हमारी बॉडी में जो मेलानिन होता है, मेलानिन हमारी बॉडी के कलर को डिफाइन करता है। अगर हमारी स्किन में ज़्यादा मेलानिन होता है तो हमारी स्किन डार्क होती है, अगर मेलानिन कम होता है तो हमारी स्किन लाइट होती है। अब ये मेलानिन कैसे हमारी बॉडी में बनता है उसके लिए मैं ऊपर कार्ड शेयर कर रही हूँ, वो वीडियो में जाके आप डिटेल में समझ सकते हो। बाकी शॉर्ट में मैं आपको बता देती हूँ कि एक टायरोसिनेज एंजाइम होता है, वो जाके मेलेनोसाइट जो मेलानिन बनाने वाली सेल्स होती हैं उसको स्टिमुलेट करता है, फिर वो सेल्स मेलानिन बनाती हैं।
तो ये ग्लूटाथियोन टायरोसिनेज एंजाइम की जो एक्टिविटी है उसको कम कर देता है। वो एंजाइम की एक्टिविटी कम हो जाएगी तो वो आगे जाके सेल्स को कम स्टिमुलेट करेगा और वो सेल्स आगे जाके कम मेलेनिन बनाएंगी। मेलेनिन कम होगा तो स्किन वाइट होगी। तो दूसरा इस तरीके से ये काम करता है। ये बॉडी में दो टाइप के मेलेनिन होते हैं, एक होता है डार्क मेलेनिन, एक होता है लाइट मेलेनिन। तो ये डार्क मेलेनिन को भी लाइट मेलेनिन में कन्वर्ट करता है। इस तरीके से ये स्किन लाइटनिंग करता है। अब बात करते हैं कि टैबलेट बेस्ट है या इंजेक्शन बेस्ट है। तो क्योंकि ग्लूटाथियोन के इंजेक्शंस जब हम लगाते हैं तो वो हमारे ब्लड में डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं और अब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो बेटर एब्जॉर्प्शन होने की वजह से ग्लूटाथियोन के इंजेक्शंस अच्छा काम करते हैं टैबलेट्स के कंपैरिजन में। लेकिन टैबलेट्स भी काम करती हैं, थोड़ा कम काम करती हैं, क्योंकि हम उसको मुंह से लेते हैं तो वो हमारे ब्लड में डायरेक्ट नहीं जाती, तो उनका एब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं होता, तो वो थोड़ी कम इफेक्टिव होती हैं। मोस्ट इफेक्टिव ग्लूटाथियोन के इंजेक्शन Glutathione के इंजेक्शंस लेते हैं तो हम क्या रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कितना टाइम लगता है रिजल्ट मिलने में। एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगी कि जब भी आप ग्लूटाथियोन यूज़ करते हो तो जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो रियल होनी चाहिए। ये नहीं कि आप सोचो कि मैं बिल्कुल ही एकदम अंग्रेज की तरह गोरा हो जाऊंगा ये सब करने से, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपकी स्किन का टोन एक से दो टोन लाइट हो जाएगा, लेकिन आपकी स्किन का ग्रेड चेंज नहीं होगा। मैं फ़ोटो शेयर कर रही हूँ तो आप देख सकते हो उसमें डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स हैं, तो आप एक ग्रेड से दूसरे ग्रेड में नहीं पहुँच सकते कुछ भी करके, ये पॉसिबल ही नहीं है अभी तक। इसके result patient to patient vary करते हैं। कुछ पेशेंट्स में काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं, कुछ में कम रिजल्ट्स देखने को मिले हैं, कुछ में बिल्कुल कोई रिजल्ट देखने को नहीं मिला। तो जिनमें रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं वो काफ़ी हैप्पी होते हैं कि इतने पैसे लगाए और वो वसूल हो गए। जिनमें रिजल्ट देखने को नहीं मिलता वो काफ़ी डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि बॉडी में आपका जो ग्लूटाथियोन कैसे अब्जॉर्ब हो रहा है। अगर आपका मेटाबॉलिक रेट अच्छा है और आपकी स्किन कॉम्प्लेक्शन बहुत डार्क नहीं है तो आप में रिजल्ट्स मिल सकते हैं। लेकिन अगर बॉडी में एब्जॉर्प्शन अच्छा नहीं कर रहा है ग्लूटाथियोन तो फिर आपके रिजल्ट्स कम भी हो सकते हैं या बिल्कुल नहीं हो सकते। तो ये पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है। स्किन फेयर से मीडियम ब्राउन आपका कॉम्प्लेक्शन है तो आपको रिजल्ट दिखने में एक से तीन महीने लग सकते हैं। अगर मीडियम ब्राउन से ब्राउन आपका कॉम्प्लेक्शन है, एक महीने से छः महीने लग सकते हैं। और अगर आपकी स्किन डार्क ब्राउन है तो फिर आपको छः महीने से साल भर तक का टाइम भी लग सकता है रिजल्ट दिखने में। जब आप आठ दस इंजेक्शन्स लगवा लेते हो तब आपको लगता है, जिनको रिजल्ट देखने को मिलते हैं उन पेशेंट्स का मैं बता रही हूँ, उनको लगता है कि स्किन में कहीं कहीं पे लाइट कलर के पैचेस बन रहे हैं। फिर धीरे धीरे वो पैचेस स्किन में मर्ज होके पूरा स्किन टोन लाइट हो जाता है। कुछ लोगों में स्किन लाइटनिंग के साथ साथ स्किन सॉफ्ट भी होती है।
और बहुत सारे मेल्स तो ये बताते हैं कि जब इंजेक्शन लगवाते हैं उसके इमीडिएट उनको लगता है कि उनके एनर्जी लेवल्स काफ़ी बढ़ गए हैं और काफ़ी एक्टिव अलर्ट वो फील करते हैं और इसलिए भी बहुत सारे मेल पेशेंट्स इंजेक्शन्स लगवाना प्रेफर करते हैं। अब बात करते हैं कि इसकी डोज क्या है। ये एफडीए अप्रूव्ड नहीं है स्किन लाइटनिंग के लिए। एफडीए ने इसको कैंसर पेशेंट्स में कीमोथेरेपी के बाद देने के लिए अप्रूव किया हुआ है, लेकिन स्किन लाइटनिंग के लिए ये अप्रूव नहीं है, तो कोई क्लियर गाइडलाइन नहीं है कि किस डोज में इसको दिया जाना चाहिए। तो डर्मेटोलॉजिस्ट अपने एक्सपीरियंस के आधार पर अपने पेशेंट्स को ये प्रिस्क्राइब करते हैं। 600 से लेके 1200 तक की डोज में इसके इंजेक्शन्स दिए जा सकते हैं और हाई डोज में भी इंजेक्शन दिए जाते हैं। टैबलेट इसकी 500 mg से 1000 mg जनरली दी जाती है। इसके इंजेक्शन्स जब भी आप लेते हो या टैबलेट लेते हो तो उसके साथ विटामिन सी का इंजेक्शन भी दिया जाता है। विटामिन सी की टैबलेट भी ज़रूर लेनी चाहिए क्योंकि ये इसके एब्जॉर्प्शन को बेटर इंजेक्शन्स कैसे कैसे लेने होते हैं, कितने टाइम इंटरवल का गैप देना होता है, वो मैं आपको बता देती हूँ।
अब ये कर देती
हमारे शुरू में हफ्ते में दो बार लेने होते हैं चार हफ्ते तक।
हमारे
उसके बाद फिर आपको इसको हफ्ते में एक बार लेना होता है जब तक आपको आपकी पसंद का रिज़ल्ट नहीं मिलता। पसंद से मेरा मतलब ये है कि आपकी एक्सपेक्टेशन रियल होनी चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया है उतना रिज़ल्ट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। फिर जब ऐसे आपको रिज़ल्ट मिल जाता है उसके बाद ये इंजेक्शन को महीने में एक बार कर सकते हैं या आपको ग्लूटाथियोन की टैबलेट्स पे हम शिफ्ट कर सकते हैं। तो ऐसा जब हम चार पाँच महीने कर लेते हैं उसके बाद फिर हम ग्लूटाथियोन फ्री इंटरवल बॉडी को देते हैं। मीन्स हम उस टाइम ग्लूटाथियोन ना इंजेक्ट करते हैं ना टैबलेट लेते हैं, क्योंकि जब हम बाहर से ऐसा कुछ ले रहे होते हैं और हमारी बॉडी में वो नेचुरली भी बनता है, लेकिन बाहर से लेने की वजह से बॉडी उसको बनाना कम कर देती है, तो इसीलिए हमें बाहर से लेना बंद करना पड़ता है कुछ टाइम के लिए। बाद में हम फिर उसको स्टार्ट कर सकते हैं थोड़ा सा ब्रेक देके। जब इंजेक्शन के लिए आपको जाना होता है वहाँ पे प्रोसीजर में क्या-क्या होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। जब पेशेंट क्लिनिक में आता है तो उसको थोड़ा सा हम ऑब्ज़र्व करते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। उसके बाद फिर जैसे हम आईवी ड्रिप नस में जो दवाई दी जाती है ड्रिप के थ्रू, उस तरीके से 100 ml की ड्रिप में नॉर्मल सलाइन में इंजेक्शन ग्लूटाथियोन और विटामिन सी दोनों को उसमें डाल के फिर स्लो बहुत धीरे धीरे उसको दिया जाता है, ताकि अगर उससे कोई ड्रग रिएक्शन हो, अगर वो आपको सूट नहीं कर रहा है तो हम उसको मैनेज कर सकें, क्योंकि हम उसको स्लो डोज में देते हैं। इंजेक्शन देने में आधे घंटे तक का टाइम लगता है, उसके बाद भी 10-15 मिनट पेशेंट को देखा जाता है कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है।
Glutathione
स्टार्ट करने से पहले बेसिक ब्लड वर्क कराया जाता है, जिसमें आपके बेसिक टेस्ट जैसे कि kidney function test, CBC, liver function test कराए जाते हैं देखने के लिए कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और जब हम ग्लूटाथियोन इंजेक्शंस दे रहे होते हैं उस ड्यूरेशन में भी बीच बीच में आपके टेस्ट कराए जाते हैं कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं हो रहा है, ये देखने के लिए। ग्लूटाथियोन लेते हो तब आपको क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए।
आपको सन प्रोटेक्शन आपके लिए मस्ट है। आप जब भी धूप में जाते हो आपको अपने फेस को कवर करके गॉगल्स लगा के सनस्क्रीन लगा के आपको जाना है और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना सन को अवॉइड करना है, क्योंकि सन से जो डैमेज होता है तो आपकी स्किन फिर से टैन हो सकती है, तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा, आपका जो लाइफस्टाइल है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। आपको एक अच्छी डाइट लेनी है जिसमें आपको टमाटर, संतरा, पालक, भिंडी और अखरोट और प्रोटीन, जैसे कि दाल आप ले सकते हो या वे प्रोटीन आता है वो आप ले सकते हो। ये आपको ज़्यादा लेना है क्योंकि ये ग्लूटाथियोन प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करता है। तीसरा, आपको एक्सरसाइज अच्छे से करनी है क्योंकि एक्सरसाइज से भी जो बॉडी में स्ट्रेस होता है वो वो कम करती है, तो वो आपको अच्छे से करनी है। फोर्थ, आपको अच्छे से सोना है और आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए योगा या मेडिटेशन करना है। साथ में आपको अल्कोहल एंड स्मोकिंग को अवॉइड करना है क्योंकि स्मोकिंग से और अल्कोहल से स्किन को काफ़ी डैमेज होता है। तो अगर आप treatment कराते हुए ये सब चीज़ भी फॉलो करते हो तो इसका भी अलग ही इम्पैक्ट हमारी स्किन के ऊपर पड़ता है। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, जो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। तो आप ध्यान से सुनिए कि ये एफ डी ए अप्रूव्ड नहीं, इससे कुछ बहुत ही रेयरली इससे स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम एक बहुत ख़तरनाक बीमारी होती है, वो भी हो सकता है।
तो
इससे आपको किडनी में प्रॉब्लम हो सकती है, लीवर में प्रॉब्लम हो सकती है, एब्डोमेन में पेन हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है। ये इसके रेयर साइड इफ़ेक्ट्स हैं लेकिन देखे गए हैं। मैं आपको पिक्चर भी शेयर कर रही हूँ तो आप देख सकते हो, उसमें मेंशन है कि ये साइड इफ़ेक्ट्स देखे गए। साथ में जब हम कोई भी ड्रिप लगाते हैं हाथ में तो उसके साथ जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि आपके हाथ में सूजन आ गई या वहाँ पे नीला हो गया, आपने अनट्रेंड स्टाफ से लगा लिया, सही से नहीं लगा तो वहाँ पे ब्लीडिंग हो जाती है, पेन होता है, ये सब साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं अगर आपको किसी अनट्रेंड स्टाफ से आप treatment ले रहे हो। तो जब भी आप ये treatment स्टार्ट करो, एक क्वालिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट के सुपरविज़न में आपको इसको स्टार्ट। बात कर लेते हैं इन इंजेक्शंस के और टैबलेट्स की प्राइस की।
करना है।
जैसे मैंने आपको बताया बहुत ही एक्सपेंसिव, इसका treatment सिक्स थाउजेंड से स्टार्ट होके फिफ्टीन थाउजेंड, छः हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये तक का इसका एक सेशन होता है।
treatment
एक बार इंजेक्शन लगाने का खर्च होता है और ये इंजेक्शन आपको काफ़ी लंबे टाइम तक लगाना पड़ता है। तो अगर आपके पास आप इसको अफोर्ड कर सकते हो और आप चाहते हो कि हमारी स्किन थोड़ी सी अच्छी दिखे, तो बहुत सारे पेशेंट इसको लगवाते भी हैं। अब इसकी टैबलेट्स की ही बात कर लेते हैं, क्योंकि जब आप आपको आपका डिज़ायर्ड रिजल्ट मिल जाता है उसके बाद भी हमें मेंटेनेंस करते रहना पड़ता है, नहीं तो स्किन कलर फिर से वापस नॉर्मल आने लगता है। तो फिर हम इसको पेशेंट्स को टैबलेट्स पे डाल देते हैं।
इसके
टैबलेट कैप्सूल्स चार पाँच हज़ार रुपये की एक बॉक्स आता है जिसमें सिक्सटी कैप्सूल्स होते हैं। तो पर टैबलेट साठ सत्तर रुपये की एक टैबलेट पड़ती है, तो वो भी काफ़ी एक्सपेंसिव होती है। तो जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो ये treatment लेते हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनको ये स्टार्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप उसको फिर नहीं कर पाओगे और ये treatment काफ़ी लंबा चलता है। अब क्या आपको ये इंजेक्शन्स लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए, तो इस पर मेरी राय ये है कि अगर आप बहुत डेस्परेटली चाहते हो कि आपकी स्किन अच्छी दिखे और आपका कॉम्प्लेक्शन लाइट हो जाए और आपके पास काफ़ी पैसे हैं, आप अफोर्ड कर सकते हो इस treatment को, तो आप ले सकते हो, क्योंकि क्लिनिकली जो रेयर साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो काफ़ी कम देखने को मिलते हैं और थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि हाथ में सूजन हो जाना या पेन होना या पेट में दर्द होना, हेडेक होना, इस टाइप के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो टैबलेट्स वगैरह से मैनेज हो सकते हैं, तो आप ले सकते हो। लेकिन आपके पास सारी जानकारी होनी चाहिए कि आपको कितने इंजेक्शन्स लेने हैं, इंजेक्शन्स का प्राइस क्या है, और जब आप इंजेक्शन्स टैबलेट सब छोड़ दोगे तो फिर से आपकी स्किन आपके नॉर्मल कॉम्प्लेक्शन पे जाने लगेगी। अगर ये सब जानने के बाद भी आप इंजेक्शन लेना चाहते हो तो लिए जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि बहुत एक्सपेंसिव है, पता नहीं रिज़ल्ट आएगा नहीं आएगा और साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, आप स्केप्टिकल हो इसके लिए, तो फिर आपको ये इंजेक्शन्स नहीं लेने चाहिए, ये टैबलेट्स भी फिर आप अवॉइड ही करो। ये मेरी पर्सनल राय है, इसको एक स्किन लाइटनिंग एजेंट के तौर पर मैं प्रमोट नहीं करती हूँ, क्योंकि ये एफडीए अप्रूव्ड भी नहीं है। एफडीए अप्रूव्ड ना होने की वजह से कोई क्लियर गाइडलाइन भी नहीं है कि किस डोज में इसको दिया जाए, कितने इंजेक्शन्स दिए जाएं। हर डर्मेटोलॉजिस्ट अपने एक्सपीरियंस के आधार पर अपने पेशेंट्स को treatment देता है कि आप इतने इंजेक्शन ले लो और फिर आप ऐसे मेंटेन कर लो। तो ये डर्मेटोलॉजिस्ट पे डिपेंड करता है। अगर आप ये इंजेक्शन्स लेना चाहते हो तो बहुत ही अच्छे एक क्वालिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलके फिर आप ये इंजेक्शन स्टार्ट कर सकते हो। तो ये था एक डिटेल्ड वीडियो Glutathione इंजेक्शंस के बारे में। आशा करती हूँ कि आपको ये skin whitening या गोरा करने वाले जो इंजेक्शन्स हैं इनके बारे में पूरी जानकारी मिली होगी। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में थम्स अप दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.